मुझे लगता है कि विटामिन डी की टॉक्सिसिटी जैसी कोई चीज नहीं है। मैं ये कह रहा हूं कि अगर कोई इंसान बहुत ज्यादा मात्रा में विटामिन डी का डोज लेगा तो उसे कुछ लक्षणों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन उन लक्षणों का जो असली कारण है वो विटामिन डी थ्री के हाई डोज के कारण पैदा नहीं होता। मुझे लगता है कि विटामिन डी के साथ काम करने वाले को फैक्टर्स की कमी के कारण ऐसा होता है, खासकर मैग्नीशियम, विटामिन के टू और कुछ दूसरे मिनरल्स की कमी के कारण ऐसा होता है। हम जानते हैं कि अधिकांश लोगों में मैग्नीशियम की कमी रहती है, इसलिए अगर आप विटामिन डी ले रहे हैं और पर्याप्त मैग्नीशियम नहीं ले रहे हैं तो आपको कुछ लक्षणों का सामना करना पड़ सकता है, जिसे लोग विटामिन डी की टॉक्सिसिटी कहते हैं। इन लक्षणों में शामिल हैं चिड़चिड़ापन, अनिद्रा, कब्ज, थकान, आपकी मांसपेशियां फड़कने लगती हैं, कैल्सिफिकेशन हो सकता है, कैल्शियम आर्टरीज में जमा हो सकता है और आपको अरिथमिया भी हो सकता है। इसके अलावा आपको कम मैग्नीशियम और कम विटामिन के टू के लक्षणों का भी सामना करना पड़ सकता है। अगर आप कुछ केस स्टडीज देखते हैं या अगर आप विटामिन डी की टॉक्सिसिटी की कुछ स्टडीज पढ़ते हैं तो आप पाएंगे कि लोग उसके साथ मैग्नीशियम लेते नहीं हैं। लोग विटामिन डी थ्री के साथ विटामिन के टू भी नहीं लेते। कई बार लोग विटामिन डी थ्री नहीं बल्कि विटामिन डी टू लेते हैं। अगर आप विटामिन डी ले रहे हैं और आप इसकी टॉक्सिसिटी से दूर रहना चाहते हैं तो आपको कैल्शियम लेने से बचना चाहिए, क्योंकि हाइपरकैल्सीमिया इसका एक लक्षण है, जहां खून में बहुत ज्यादा कैल्शियम प्रवाहित होने लगता है। इसलिए आपको विटामिन डी के साथ कैल्शियम लेने से बचना चाहिए। मुझे विकिपीडिया पर कुछ दिलचस्प जानकारी मिली है, मैं आपके साथ उसे शेयर करना चाहता हूं। उसमें लिखा है कि ऐसा संभव है कि विटामिन डी की टॉक्सिसिटी के कुछ लक्षण वास्तव में विटामिन के की कमी से जुड़े हुए हों। यहाँ विटामिन के टू की बात हो रही है। हमें ये बात पहले से मालूम है कि सॉफ्ट टिश्यू में कैल्शियम का जमावड़ा रोकने के लिए हमें विटामिन के टू की जरूरत होती है। विटामिन डी छोटी आंत में कैल्शियम का अब्सोर्ब होना बीस गुना तक बढ़ा सकता है। उसके बाद कैल्शियम खून में मिल जाता है और विटामिन के टू सक्रिय होकर उस कैल्शियम को खून से निकालकर टिश्यू में भेज देता है, जिससे कैल्शियम सॉफ्ट टिश्यू में जमा नहीं हो पाता। मैग्नीशियम किडनी स्टोन की रोकथाम का सबसे अच्छा एंटीडोट है। इसलिए को फैक्टर्स की कमी के कारण ही आपको विटामिन डी की टॉक्सिसिटी के लक्षणों का सामना करना पड़ता है। मैं ये बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि कुछ बीमारियों से छुटकारा पाने के लिए विटामिन डी की सही खुराक लेना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। मेयो क्लिनिक आपको रोजाना 600 आयु विटामिन डी लेने की सलाह देता है। ये बड़ी अजीब बात है। अगर आप सूरज की रोशनी में 30 से 40 मिनट तक बाहर रहेंगे तो आपको कम से कम बीस हजार आयु विटामिन डी थ्री मिल जाएगा। ऐसा क्यों है कि आपको केवल 600 आयु विटामिन डी थ्री लेने की ही सलाह दी जाती है? मुझे ये बात समझ नहीं आती कि अगर आपको धूप में 30 से 40 मिनट बैठने से 10 से बीस हजार आयु विटामिन डी मिल रहा है तो दस हजार आयु की डोज लेने पर आपको क्या ही हो जाएगा। इस पर कुछ दूसरे आंकड़े भी उपलब्ध हैं।
लोग कहते हैं कि अगर आपको सूरज से पर्याप्त मात्रा में विटामिन डी मिल जाता है तो आपका शरीर अतिरिक्त विटामिन डी बनाना बंद कर देता है। मैं इस डेटा की तलाश करने लगा, लेकिन मुझे ये कहीं नहीं मिला। वैसे मुझे इजराइल के लाइफ गार्ड्स पर एक दिलचस्प रिसर्च आर्टिकल जरूर मिला। उसकी दिलचस्प और अनोखी बात यह थी कि इन लाइफ गार्ड्स में किडनी के स्टोन का खतरा 20 गुना तक बढ़ गया था क्योंकि ये गार्ड्स बहुत ज्यादा विटामिन डी प्राप्त कर रहे थे और वे पर्याप्त विटामिन के टू या मैग्नीशियम प्राप्त नहीं कर रहे थे। चलिए अब कुछ बीमारियों के लिए विटामिन डी के चिकित्सकीय डोज की बात करते हैं। हम खासकर ऑटोइम्यून बीमारियों के लिए इसके हाई डोज की बात करेंगे। ब्राजील के डॉक्टर कोइम्ब्रा ने एक शानदार प्रोटोकॉल बनाई है। उससे उन्हें कई बड़ी सफलताएं मिली हैं। कोइम्ब्रा ऑटो इम्यून बीमारियों को रिमिशन में भेजने के लिए पचास हजार आयु से लेकर दो लाख आयु विटामिन डी का डोज लेने की सलाह देते हैं। कोइम्ब्रा पैराथायरॉयड ग्लैंड पर निगरानी रखते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि पैराथायरॉयड ग्लैंड कैल्शियम को कंट्रोल करता है। इसलिए अगर आपके शरीर में कैल्शियम कम होगा तो पैराथायरॉयड ग्लैंड इस अंतर को खत्म करने के लिए कैल्शियम को बढ़ाएगा और आपकी हड्डियों से कैल्शियम बाहर निकालने लगेगा। इसलिए अगर आपका पैराथायरॉयड हार्मोन बहुत ज्यादा है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके शरीर में कम कैल्शियम है या विटामिन डी की कमी है। अगर आपका पैराथायरॉयड हार्मोन कम है तो इसका मतलब ये हुआ आपके शरीर में पर्याप्त कैल्शियम या पर्याप्त विटामिन डी मौजूद है। जब आपको ऑटो इम्यून बीमारी होती है तो आपको एक अनोखी सिचुएशन का सामना करना पड़ जाता है। हो सकता है कि आपके खून में विटामिन डी की नॉर्मल मात्रा मौजूद हो, लेकिन हो सकता है कि रिसेप्टर को पर्याप्त विटामिन डी नहीं मिल रहा है। वैसे इसके कई कारण हो सकते हैं। डॉक्टर कोइम्ब्रा इस रेजिस्टेंस को दूर करने के लिए आपको ज्यादा विटामिन डी लेने की सलाह देते हैं। ये भी याद रखें कि जब विटामिन डी के लिए आपके खून की जांच की जाती है तो उसमें रिसेप्टर लेवल पर खून की जांच नहीं की जाती। मेडिकल प्रोफेशन में खून में मौजूद विटामिन डी की मात्रा पर कोई आम सहमति अभी तक नहीं बन पाई है। दूसरे शब्दों में कहें तो हमें ये नहीं मालूम कि हमारे खून में विटामिन डी की नॉर्मल मात्रा कितनी होनी चाहिए। हमें इसकी कोई जानकारी नहीं है। मैंने हाल ही में डॉक्टर हैरल्ड शैली की एक बेहद दिलचस्प किताब पढ़ी है। डॉक्टर शैली आंखों के डॉक्टर हैं और उन्होंने कहा कि विटामिन डी तभी काम करेगा जब खून में इसकी मात्रा कम से कम 150 नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर होगी। डॉक्टर साहब यहाँ आंखों पर फोकस कर रहे थे और डॉक्टर साहब अच्छे परिणामों के लिए विटामिन डी के हाई डोज देते हैं, जो बड़ी दिलचस्प बात है। आप कहेंगे कि अगर ये इतनी अच्छी तरह काम करता है तो हर कोई इसके बारे में क्यों नहीं जानता? ये इतनी अच्छी तरह काम करता है, इसीलिए हर किसी को इसकी जानकारी नहीं है। अगर आप विभिन्न बीमारियों के लिए विटामिन डी की बात करते हैं तो आपकी आवाज दबा दी जाती है। मुझे हैरानी नहीं होगी कि मुझे भी अगर दूसरे डॉक्टर्स इस विषय पर दबाने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपको इस विषय की संपूर्ण जानकारी देना मेरा फर्ज है क्योंकि मुझे लगता है कि को फैक्टर्स के बिना विटामिन डी लेना आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है।
सूरज से विटामिन डी प्राप्त करना भी कुछ स्थितियों में मुश्किल हो सकता है। अगर आप किसी 70 साल के बुजुर्ग और 20 साल के युवक को धूप में कुछ देर के लिए खड़ा करते हैं तो युवक की तुलना में बुजुर्ग को 75 प्रतिशत कम विटामिन डी मिल पाएगा क्योंकि बूढ़ी स्किन पर विटामिन डी अच्छी तरह अब्सोर्ब नहीं हो पाता। इसलिए जब भी आप विटामिन डी लें, आपको उसके साथ मैग्नीशियम, विटामिन के टू और बोरोन भी लेना होगा क्योंकि ये विटामिन डी के को फैक्टर्स हैं। जिंक भी विटामिन डी का एक को फैक्टर है जो बेहद जरूरी है। इसके अलावा आपको विटामिन ए भी लेना चाहिए। मैंने अभी आपको विटामिन डी के टॉक्सिक प्रभावों के बारे में बताया। चलिए अब विटामिन डी के चिकित्सकीय फायदों के लिए ये वीडियो देखते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।